एपिसोड की शुरुआत होती है और हम देखते हैं तासुयोशी को, जो कि अभी भी नींद से सो के उठा होता है, पर फैल उसे ऐसे देखता है जैसे उसने बरसों से खाना नहीं खाया हो, पर तासुयोशी उसे इग्नोर कर देता है। जिसके बाद फैल उसे कहता है तुम मुझे इग्नोर क्यों कर रहे हो, मुझे भूख लगी है, मुझे खाना दो, तुम मुझे कैसे तुम इग्नोर मुझे कर सकते हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, मुझे खाना चाहिए। तासुयोशी कहता है मुझे क्वेस्ट के लिए जाना है जहाँ पे हम कुछ हर्ब्स कलेक्ट करेंगे, जिसके बाद हम खाना खा सकते हैं, और अभी के लिए तुम थोड़ी काम डाउन रहो। जिसके बाद ये उस जगह पे पहुंच जाते तो फिर कहता है कि कब खाना बनेगा। ये कहता है कि पहले मैं हर्ब्स इकट्ठा कर लूँ और मुझे इंग्रेडिएंट्स भी ऑर्डर करने पड़ेंगे। तो फैल कहता हो तो फिर ठीक है, मैं जंगल में शिकार करने जा रहा हूँ। तो वो कहता है कि मेरा क्या होगा। तो फैल उसके आसपास एक प्रोटेक्शन बना देता और कहता है कि जब तक मैं ना आऊँ तो तुम्हें कोई छू भी नहीं सकता, ये इतना स्ट्रॉन्ग है। जिसकी बात फैल यहाँ पे शिकार करने चला जाता है और ताशियोशी अपने पावर की मदद से काफ़ी सारे हर्ब्स कलेक्ट कर लेता है। जिसके बाद वो कहता है ये तो काफ़ी ज़्यादा हो गया, तो पर तो भी चलेगा, ठीक ठाक पैसे हमें मिल जाएंगे। जिसके बाद वो यहाँ पे ऑनलाइन ऑर्डर करने लग जाता है। ये ताशियोशी की खासियत है कि वो ऑनलाइन ऑर्डर कर सकता है, ये उसकी एबिलिटी है। अगर आपने पिछले एपिसोड नहीं देखे तो आप जाके देख सकती हो। तो ताशियोशी अपने सब कुछ इंग्रेडिएंट निकाल लेता है और धीरे धीरे अब खाना बनाने लग जाता है, जिस खाने से काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही होती है। उतने में फैल एक बर्ड को पकड़ के ले आता और कहता है कि जंगल में मैंने और सारे जानवर मारे हैं, बाद में हम जाके उन्हें कलेक्ट कर सकते हैं, पहले मुझे खाना दो। ये कहता है कि जल्दी ही बन जाएगा, थोड़ी देर इंतज़ार करो। जिसके बाद धीरे धीरे करके यहाँ पे ताशियोशी अपना खाना बनाने लग जाता है और ऑनलाइन भी कई सारी अलग चीज़ें ऑर्डर करता है और ताशियोशी को इसमें काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा होता है और ये खाने के लिए पास्ता बनाता है। पहले यहाँ पे पूछता है ये चीज़ क्या है, वो कहता है तुम खा के देखो तो तुम्हें पता चलेगा। जिसके बाद फिर जब खाता है तो कहता है ये क्या है, ये तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और ये काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट है, क्या तुम्हारे पास और है? ये कहता है हाँ मेरे पास है, यहाँ पे तुम इसके ऊपर चीज़ भी डाल सकते हो। और जब वो चीज़ डाल के फैल खाता है, वो कहता है कि इससे ज़्यादा लजीज खाना मैंने आज तक नहीं खाया, और उसका शुक्रिया करता है। जिसके बाद वो जंगल पे ले जाता है जहाँ पर उसने काफ़ी सारे जानवर मारे होते हैं। यहाँ एक एक करके ताशियोशी सारे जानवरों को अंदर डाल देता है अपने प्राइवेट बॉक्स के। जिसके बाद वो देखता है कुछ सुअरों को जो कि इंसान जैसे देखता है। वो पूछता है इन्हें खाया जा सकता है? फैल कहता है हाँ इन्हें खाया जा सकता है। वो इसे भी अपने बॉक्स में रख लेता है। जिसके बाद ये कहता है कि हमें जल्दी से जल्दी वहाँ पे गिल्ड में पहुँचना पड़ेगा ताकि हम ये चीज़ें सबमिट करा सके। तो यहाँ पे ये फैल कहता है कि तुम मेरे पीठ में बैठ सकते हो, मेरी रफ्तार काफ़ी तेज़ है और हम चुटकियों मिनटों में हम वहाँ पे पहुँच जाएंगे। जिसके बाद यहाँ पे बिना गुस्से से समझे यहाँ पे ताशियोशी बैठ जाता है, पर उसे क्या पता था इसकी स्पीड तो काफ़ी ज़्यादा तेज है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा थक जाता है ताशियोशी। तो वो कहता है अगर मैं गिर जाता तो क्या होता। फिर कहता है मुझे तुम्हारी कोई परवाह नहीं है। ये कहता है अगर मैं मर गया तो तुम दूसरी दुनिया का खाना कभी नहीं खा पाओगे। फिर फैल उदास हो जाता है थोड़ा और वो बाहर वेट करने लग जाता है ताशियोशी का। जिसके बाद वो हर्ब्स यहाँ पे एडवेंचर गिल्ड को दे देता है और वो यहाँ पे वो लेडी पूछती है तुमने इतने ज़्यादा कलेक्ट लिए, मुझे विश्वास नहीं हो रहा, और उसके बदले में वो कुछ सिल्वर और कुछ ब्राउन कॉइन उसे दे देती है। यहाँ ये भी कहता है कि मैंने काफ़ी सारे मॉन्स्टर का शिकार किया है। यहाँ वो कहती है तुम इतने ज़्यादा पावरफुल तो नहीं लगते। वो कहता है ये मैं नहीं हूँ, वो तो मेरा दोस्त फैल है जिसके साथ मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया है, उसी ने सारे जानवरों को मारा है। ये लड़की फैल से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हो जाती है और उसे सिर्फ देखते रह जाती है क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा क्यूट लग रहा होता है। वो कहती है फिर कि दूसरी साइड है जहाँ पे तुम सेल कर सकते हो मॉन्स्टर। जिसके बाद यहाँ पे एक आदमी पूछता है कि बच्चों तुम क्या लाए हो, जिसके बाद वो एक बड़ा सा सुअर इसके सामने रख देता है। वो कहता है तुम पीछे आ जाओ, हम वहाँ पे डील कर सकते हैं। जिसके बाद ताशियोशी कहता है ठीक है। यहाँ पे फिर ये लोग पीछे आ जाते हैं जहाँ पे ताशियोशी सारे जानवरों को यानी कि सारे मॉन्स्टर को यहाँ पे निकाल देता है। वो कहता है ये काफ़ी ज़्यादा बी रैंक के मॉन्स्टर है, ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। ताशियोशी फिर पूछता है क्या इन सबको खाया जा सकता है। ये आदमी कहता है हाँ इन सबको अब खाया जा सकता है, यहाँ पे हर किसी को ये सारे पसंद होते हैं और इसे हम काफ़ी ज़्यादा औजार और काफ़ी अलग अलग चीज़ें बना सकते हैं। यहाँ ताशियोशी फिर इसे पूछता है क्या हम यहाँ पे पिक्स भी खा सकते हैं ये वाले। ये कहता है हाँ ये तुम खा सकते हो, ये इंसान जैसे दिखते हैं पर है ये जानवर ही, बस ये मॉन्स्टर जैसे दिखते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस होता है। ये सुन के ताशियोशी की हवा निकल जाती है। पर फैल कहता है कि काफ़ी दिन हो गए मैंने ऑर्क का मीट नहीं खाया है, ये काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस थे जिस टाइम लास्ट टाइम मैंने खाया था। जिसके बाद वो पर्सन इन्हें मीट काट के देता है क्योंकि ये अर्जेंट होता है। यहाँ पे फिर ताशियोशी यहाँ मीट बनाने लग जाता है जिसमें उसे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा होता है और ये जिस मीट को काट रहा होता है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होता है। ये इससे देख के ये काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो जाता है और कुछ ही देर में ये खाना बना लेता है, जिसे देख के फैल के मुंह से तो पानी टपकने लग जाता है और वो कहता है कि मैं इंतज़ार नहीं कर सकता। कुछ ही देर में ये डिश बन के रेडी हो जाती है जिसे ये दोनों काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं और ये फैल को एक बड़ा सा बोल में खाने के लिए दे देता है जैसे ये नॉर्मली देता है और ये अब खाना चालू कर देते हैं। फैल जब पहली बार खाता है वो कहता है ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। जिसके बाद ये दोनों अब खाना खाने लग जाते हैं। अगले दिन जब ये मीट शॉप पे जाते तब देखते हैं कि काफ़ी ज़्यादा मीट है यहाँ पे और ये हैरान रह जाते हैं उन जानवरों से इतना ज़्यादा मीट निकला है। जिसके बाद मीट शॉप का ओनर इसे 202 गोल्ड कॉइन देता है जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है। और वो इसे एक्सप्लेन करता है दरअसल ये जितने भी इन, इनके अंदर के पार्ट्स होते हैं मॉन्स्टर्स के वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और वो उसे मैजिकल स्टोन्स भी देता है जो कि और के अंदर से निकले होते हैं, वो मैजिक स्टोर कर सकता है जिससे ताशियोशी काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस होता है। और वो कहता है लगता है तुम्हें मार्केट के बारे में पता नहीं है, पर मैं इंप्रेस हूँ कि फेल ने तुम्हारे साथ कॉन्ट्रैक्ट किया। नॉर्मली ये जीव किसी के साथ भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होती है और इनसे वीक इन्हें पसंद नहीं होते, पर पता नहीं इसने तुम्हारे साथ कॉन्ट्रैक्ट कैसे किया। ये लोग फिर गिल्ड के बाहर निकल जाते हैं पर शहर के लोग इन्हें चारों ओर से देखने लग जाते हैं क्योंकि फेल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जीव होता है जो कि नॉर्मली नहीं दिखाई देता है। ये सब देख के कि फेल सबका अटेंशन ग्रैब कर रहा है, यहाँ ताशियोशी उसे जंगल में ले आता है। जिसके बाद वो कहता है कि हम यहीं पे अपना डिनर कर सकते हैं। तो ताशियोशी उसे कहता है कि तुमने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की जिसकी वजह से हम काफ़ी ज़्यादा पैसे कमा पाए और साथ ही साथ हमारे पास मीट भी है, तुम जो चाहे वो ऑर्डर कर सकते हो। और यहाँ ताशियोशी काफ़ी सारी चीज़ें ऑर्डर कर देता है जो कि रेडीमेड होती है, जिन्हें पकाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और जब फैल उसे खाता है तो वो कहता है ये तो काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस है, इससे ज़्यादा स्वादिष्ट डिश मैंने आज तक नहीं खाई है। तुम जो बनाते हो वो काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। जिसके बाद ताशियोशी कहता है, दो मिनट रुको, मेन डिश तो अभी आना बाकी है। और जब यहाँ पे फैल उसे खाता है तो कहता है कि कितना स्वादिष्ट है, मुझे एक और दो। जिसके बाद फैल और खाने लग जाता है और वो कहता है कि मैं रुक नहीं सकता, ये इतना ज़्यादा स्वादिष्ट है। ताशियोशी ये सुन के काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस होता है और कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया, जिसके बाद रात हो जाती है, जहाँ फैल कहता है कि मेरा पेट तो भर गया पर दिल नहीं भरा। और फैल के अंदर अब इतनी पावर आ चुकी होती है कि वो ड्रैगन तक को हरा दे। पर यहाँ पे फिर ताशियोशी से कहता है, क्या मैं तुम्हें स्टेटस चेक कर सकता हूँ? जब वो फेल का स्टेटस चेक करता है तो देखता है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बन चुका है उसके फूड की वजह से। और इसके बाद फेल कहता है कि मैं शिकार पे जा रहा हूँ। यहाँ पे फिर वो उसे प्रोटेक्शन दे देता है, जिसके बाद ताशियोशी कहता है मैं अब सो जाता हूँ। फेल रात को जो भी करे वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। जिसके बाद फेल यहाँ पे काफ़ी सारे जानवर को मारने लग जाता है और काफ़ी सारे मॉन्स्टर्स को भी, क्योंकि उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा एनर्जी होती है। और वो कहता है इन सबसे कि तुम सब मेरे लायक नहीं हो, मैं तुम सबसे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हूँ। और वो काफ़ी नए नए जीवों को भी मार देता है। अगले दिन जब ताशियोशी उठता है तो वो देखता है काफ़ी सारे मॉन्स्टर्स के पीछे लगे हुए। वो कहता है कि तुमने ऐसा क्यों किया? यहाँ पे फेल कहता है मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो गया और जिसकी वजह से उन सबको मैंने मार दिया। आखिर में हम देखते हैं जहाँ पे यहाँ पे दो लड़कियाँ बात कर रही होती है जो कि गिल्ड में काम करती है। यहाँ पे एक लेडी पूछती है, वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग गाय है। यहाँ पे ये कहती है कि हाँ वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, पर उसे क्या पता, वो तो फैल के बारे में बात कर रही है। और यहाँ से जो कहानी है वो टू बी कंटिन्यू हो जाती है। अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, मैं ऐसी वीडियो लाते रहता हूँ। एंड यार हाँ, मैं पाँच दिन से वीडियो अपलोड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यार थोड़ा बहुत अजीब सा लग रहा था एंड हिम्मत नहीं हो रही थी वीडियो बनाने की, क्योंकि कुछ कोई लोग देखते ही नहीं है। पर कोई नहीं यार, मैं वीडियो डालते रहूँगा। Thanks for watching.